Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ katla posto की रेसिपी, जो कि एक बहुत ही डिफरेंट फ़िश की रेसिपी है। खाने में बहुत ज़्यादा यूनिक और डिलीशियस लगती है फ्रेंड, यकीन मानिए ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे आप गर्मा गर्म चावल या प्लेन रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसका लुक और टेक्सचर सामने से देखिए कि ये कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही है। तो इसे बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ 450 ग्राम katla fish को अच्छी तरह वॉश कर लिया है। तो इसमें ऐड कर देती हूँ एक टीस्पून भर के हल्दी का पाउडर और हाफ टी स्पून नमक, और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से फ़िश के साथ मिला लेंगे और इसे मिलाकर पाँच मिनट के लिए इसी इसी तरह से मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और इसमें हम अपने फ़िश को मीडियम हार्ड फ्राई करेंगे। फ्रेंड, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम करते हुए अपने फ़िश को हर तरफ से अच्छी तरह से पलटते हुए पका लेना है। और ऐसा करने में हमें तकरीबन सात मिनट तो लग ही जाएंगे फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, इस फ़िश को मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पर इस तरह अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। आप भी इसी तरह इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लें। अब बचे हुए तेल में हाफ टी स्पून काला जीरा ऐड कर देंगे और कुछ सेकंड के बाद अब इसमें ऐड कर देती हूँ प्याज। तो मैंने यहाँ तीन बड़े साइज़ का प्याज लिया है और उसे स्लाइस में काटा है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देते हैं नमक, जिससे हमारे प्याज अच्छी तरह से गल जाए। तो यहाँ मैंने हाफ टी स्पून नमक डाला है। आप नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने फ़िश में भी पहले से नमक ऐड किया है फ्रेंड। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करके इसे कवर करते हुए पका लें जब तक हमारा प्याज सॉफ्ट ना हो जाए। तकरीबन पाँच मिनट लगे हैं देखिए फ्रेंड, और प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट होनी शुरू हुई है। तो अब इसमें ऐड कर देती हूँ लहसुन का पेस्ट। तो तकरीबन एक टेबल स्पून फ्रेश लहसुन का पेस्ट आप भी ऐड करें फ्रेंड, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। थोड़ा पानी ऐड कर दिया है और ऐड करती हूँ स्वाद अनुसार लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया और जीरे का पाउडर है। मैंने पानी इसलिए ऐड किया ताकि मसाले चले ना। और इन्हें अच्छी तरह से मिलाकर हम इसे कवर कर देंगे और इसे पकने देंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड, तकरीबन तीन से चार मिनट लगे हैं और ऑयल सेपरेट हो चुकी है। तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेते हैं। आप देखिए प्याज भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है फ्रेंड। तो अब इस पॉइंट में ऐड कर देंगे हम टमाटर। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ का टमाटर लिया है फ्रेंड। प्याज और टमाटर की क्वांटिटी एकदम इक्वल रहेगी यहाँ पर, इस बात का हमें ध्यान रखना है। और इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे कवर करके कुक होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड, तकरीबन चार से पाँच मिनट मैंने इसे कवर करते हुए पकाया था। बीच बीच में इसे खोल के चलाया है और देखिए हमारे टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है।
तो इस तो अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है पोस्तो। तो मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून भर के पोस्तो को अच्छी तरह से पेस्ट कर लिया है और उसे ऐड कर दिया है। और साथ ही बीच से चीरा लगाकर दो से तीन हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर ले और इसे अच्छी तरह से मिलाकर कवर करके इसे सिर्फ और सिर्फ लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए पकने देंगे फ्रेंड। सिर्फ एक मिनट इसे पकाया है। देखिए हल्की हल्की ऑयल सेपरेट हो चुकी है। तो यहाँ ऐड कर देती हूँ हाफ कप के जितना गर्म पानी। ध्यान से सुनिए, गर्म पानी मैंने ऐड किया है और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और इसे मिलाने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे अपने फ्राई किए हुए फ़िश को। और यहाँ से अब हमारा फ्लेम बिल्कुल लो रहेगा फ्रेंड। और सारे फ़िश को अच्छी तरह से ऐड करने के बाद थोड़ी ग्रेवी को फ़िश के साथ मिला लेंगे और इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर कवर करके कुक होने देंगे आठ से दस मिनट के लिए, ताकि हमारे फ़िश के अंदर तक ग्रेवी जाए और फ़िश का भी फ्लेवर ग्रेवी में आए। तो तकरीबन दस मिनट के बाद मैं ढक्कन हटा रही हूँ फ्रेंड, और आप देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा आ चुका है। तो फ्रेश धनिया को यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि है नींबू का रस, तो आधे नींबू का रस मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और हमारा फ़िश जो है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट होगा फ्रेंड। और इसे कवर करके एक मिनट के लिए पकने देंगे। और एक मिनट के बाद ये देखिए ऑयल अच्छी तरह सेपरेट हो चुकी है। तो फ्लेम को ऑफ करेंगे और ऐड करेंगे एक टेबलस्पून भर के कच्चा सरसों का तेल। और इसे ऐड करने के बाद इसे कवर कर देंगे और स्टैंडिंग टाइम पर छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट के बाद आप देखिए तैयार है हमारा डिलीशियस katla fish posto, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस होती है। आप इसका टेक्सचर सामने से देखिए कितना बढ़िया लग रहा है फ्रेंड। यकीन मानिए आप इसे गर्मा गर्म या चावल या रोटी के साथ एंजॉय करेंगे तो आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।